आप सभी ने शिमला मिर्ची की सब्ज़ी तो बहुत खाई होगी और बनाई भी होगी, लेकिन आज मैं इसमें ऐसा टिप यूज़ करूँगी, ऐसी एक चीज़ डालूँगी जिससे हमारी शिमला मिर्ची की सब्ज़ी और भी बहुत टेस्टी हो जाएगी। तो चलिए इसमें मैंने इसमें एक चीज़ क्या डाली है जिससे हमारी शिमला मिर्च की सब्ज़ी और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी, तो देख लेते हैं।
आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो अगर दोस्तों आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं ये रेसिपी।
तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे ले ली है चार शिमला मिर्ची, इनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और यहाँ ले लिए हैं बॉयल आलू। ये आलू मैंने अच्छे से बॉईल कर लिए हैं और इनका छिलका निकाल लिया है और आलू अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैंने जैसे बताया आपको, शिमला मिर्ची हम अच्छे से पहले वॉश कर लेंगे। अब क्या करेंगे, नाइफ़ की सहायता से ये जो ऊपर का भाग होता है ना, ऊपर का हिस्सा, ऐसे इसको गोल शेप में कट करके हटा देंगे। तो शिमला मिर्च की सब्ज़ी कुछ ऐसी भी होती है, इसको हम बना के स्टोर करके चार पाँच दिन के लिए रख सकते हैं आराम से और काफ़ी टेस्टी लगती है ये। और जैसे गर्मियों का भी सीज़न है, आप इस सब्ज़ी को बना के रख सकते हैं। तो डेली डेली की सब्ज़ी का भी टेंशन नहीं है कि हम शाम को क्या बनाएं, सुबह क्या बनाएं, कि इसको हम बना के रख सकते हैं और दूसरे दिन भी इसको खा सकते हैं, काफ़ी बढ़िया लगती है। अब इस तरीके से जो इसका अंदर का हिस्सा है हम निकाल लेंगे, इसके बीजे वीजे जो भी कुछ है इसको हटा देंगे। क्या होता है, इसके बीजे और जो अंदर का भाग होता है ना, थोड़ा कड़वापन सा होता है, इसलिए इनको हम निकाल लेंगे। अब चारों को मैंने ऐसे ही अच्छे से ऊपर का भाग निकाल के अंदर से खाली कर लिया है। अब क्या करना है, हमें बनानी है बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटी और मज़ेदार सी स्टफिंग जो हम शिमला मिर्च में भरेंगे। तो यहाँ कढ़ाई रख ली है, कढ़ाई में मैंने तेल गरम करने रख दिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद इसमें मैं डालूँगी आधी चम्मच सौंफ। और इस स्टफिंग को चटपटी बनाने के लिए यहाँ मैं डाल रही हूँ खड़ी हुई साबुत लाल मिर्ची। और फिर इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़े से कड़ी पत्ता लीव्स। और फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। अब इन सब चीज़ों को मैं थोड़ा सा कड़का लूँगी। जब ये थोड़ा सा कड़क जाएंगे तब इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। और फिर इन सब चीज़ों को डालने के बाद हम इसको अच्छे से भून लेंगे। गैस की फ्लेम को कम रखेंगे और इन मसालों को अच्छे से भून लेना है हमें। अब इस वक्त मैं डाल रही हूँ एक चम्मच बेसन। जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसमें एक चीज़ हम ऐसी डालेंगे जिससे हमारी शिमला मिर्च की सब्ज़ी और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी। एक चम्मच बेसन डालने के बाद थोड़ा सा बेसन को हम इस मसाले में भून लेंगे। तो ये मसाला अच्छे से और बेसन इसमें मसाले में भुन गया है, अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। अब जो बॉयल आलू थे ना, उसको हम हाथों से ऐसे मसील लेंगे और इसमें डाल देंगे।
यहाँ पे आलू मैंने सारे डाल दिए हैं मसील के। अब हम इसमें डाल रहे हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक ऐड करने के बाद अब इस बढ़िया से स्टफिंग को हम मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों एक बात और, यहाँ मैं प्याज का यूज़ नहीं कर रही हूँ, बिना प्याज के बना रही हूँ शिमला मिर्ची। अगर आप प्याज खाते हो तो इसमें आप प्याज भी ऐड कर सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि इसको बिना प्याज के ही बनाना है हमें। तो यहाँ मैं बिना प्याज के बना रही हूँ। तो यहाँ स्टफिंग हमारी बढ़िया सी रेडी है। तो दोस्तों इसकी स्टफिंग इतनी टेस्टी है ना कि शिमला मिर्ची में तो मैंने बाद में भरी, बच्चों ने मेरी ऐसी ही चट कर ली आधी स्टफिंग। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ हरा धनिया बारीक कटा हुआ। अगर आप रोटी से इसकी खाली स्टफिंग भी खाएंगे ना, बहुत ही टेस्टी बनी है ये स्टफिंग। तो यहाँ पे ये स्टफिंग ठंडी हो गई है और यहाँ ये स्टफिंग रेडी है और यहाँ शिमला मिर्ची भी हमारी रेडी है। तब ये जो स्टफिंग है ना, इसको हम इसमें भर लेंगे। अच्छी तरीके से भरना है, इससे ये अंदर तक अच्छे से इसमें आलू भर जाएंगे। तो अंदर तक जो उंगली से हम इसको अच्छे से भरेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से भर लेना है। तो ये देखिए एक शिमला मिर्च मैंने अच्छे से अंदर तक भर ली है। अब सारी भी हम ऐसे ही भर लेंगे। अब यहाँ रख ली है मैंने कढ़ाई। कढ़ाई में हम तेल डाल लेंगे और तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तब इसमें हम रखेंगे शिमला मिर्ची जो हमने भर ली थी। और शिमला मिर्ची को रखने के बाद इसको हम ढक के बिल्कुल धीमी फ्लेम कर देंगे गैस की और इनको हम बिल्कुल कम फ्लेम पे पकने देंगे। तो थोड़ा सा चला देंगे और ढक के अब इसको हम पकने देते हैं। अब खोल के देखते हैं इसको हम। तो धीमी फ्लेम पे बन रही है जैसे मैंने बताया। तो खोल के हम इसको एक बार पलट लेते हैं, इससे जो नीचे की सिक गई हैं वो ऊपर हो जाएंगी और नीचे की ऊपर हो जाएंगी और ऊपर के नीचे हम इसको कर देंगे। तो इस तरीके से ढक के एक और बार अच्छे से पकने देंगे इसको हम। तो दोबारा चेक करते हैं। तो यहाँ देखिए धीमी आंच पे ये धीरे धीरे पक रही है, तो शिमला मिर्ची भी अच्छे से पक रही हैं। तो दोबारा से हम इसको चला लेते हैं। ये देखिए तो कितनी बढ़िया तरीके से इसमें कलर आ रहा है और कितनी बढ़िया लग रही है देखने में। तो ढक के इसको दोबारा से पक पकने देते हैं। अब आइए खोल के देखते हैं। तो ये देखिए शिमला मिर्ची हमारी अच्छे से बन चुकी हैं। अच्छे ये देखिए इसमें हम थोड़ा सा नाखून लगा के देखा है तो ये पक गई है। अब इसको हम अच्छे से चला लेंगे और बढ़िया से ये शिमला मिर्ची निकाल लेते हैं, गर्मा गर्म सर्व करते हैं। अब आप इसको स्टोर करके फ्रिज में रखिए, आराम से पराठे से खाइए, रोटी से खाइए, काफ़ी टेस्टी लगती है। डेली रोज़ की सब्ज़ी खा खा के बोर हो गए हैं तो शिमला मिर्ची की सब्ज़ी कुछ ऐसे बना के रेडी कर लीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये देखिए देखने में कितनी बढ़िया लग रही है हमारी शिमला मिर्च की सब्ज़ी। अगर आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा तथा शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताना। धन्यवाद, फिर मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.